वेलकम, स्वागत है आप सभी का। आज आप लोग देखेंगे mathematics का एक क्वेश्चन जो कि टेंथ का है और यह जो क्वेश्चन है वो rs aggarwal का है, ठीक है। तो क्वेश्चन है, if the HCF of 65 and 117 can be written as written as 65m minus 117, find the value of m। तो ये क्वेश्चन क्या करने की कोशिश कर रहा है, क्वेश्चन कहता है कि आप जो है ना 65 और 117 का महत्तम निकालिए, that means highest common factor निकालिए, यानी कि HCF निकालिए, ठीक है। और इसको, इसका जो HCF होगा वो जो बराबर होगा उसको आप लिख सकते हो इसके जैसा। देखिए मोटा मोटी क्या समझिए आप बात, जैसे कि मान लीजिए कोई मूवी है, ठीक है, समझाने के लिए हम आपको बता रहे हैं, को, कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हो आप, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कोई, कोई मूवी है, तो मान लीजिए मूवी में क्या है, सलमान खान हुआ, ठीक है, सलमान खान है, सलमान खान एज राधे। तो ये जो, ये जो एक्टर हुआ, ये एक्टर कौन है, राधे। राधे कौन है, ये एक्टर हो गया। तो कहने का मतलब यही है कि आपको, आपको क्या कहता है कि इस दोनों का महत्तम निकालिए, ठीक है, इस, दो, इस दोनों का महत्तम निकालिए, ठीक है। और इसका जो महत्तम निकालिएगा वो जो महत्तम कुछ भी होगा, ऐसे आप हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, इसका कोई भी महत्तम होगा, उस महत्तम का जो मुंह कान होगा ना वो इसके इक्वल होगा। क्लियर। इस महत्तम का जो मुंह कान होगा वो किसके इक्वल होगा, इसके इक्वल होगा, ठीक है, यानी कि एज। तो ये ये है और ये ये, इस तरीका से, ठीक है। तो कैसे बनाएंगे, देखिए सबसे पहले आप इसका यूक्लिड एल्गोरिथम के मेथड से इसका महत्तम निकाल दीजिएगा, ठीक है। तो हम बताए हैं, आप ये क्वेश्चन करने से पहले आप प्ले लिस्ट में जाइएगा, rs aggarwal टेंथ का mathematics का प्ले लिस्ट होगा, उसमें मैंने बहुत अच्छा तरीका से मैं बताया हूँ कि जो HCF है यूक्लिड से कैसे निकाला जाता है। तो अभी हम अभी हम शॉर्टकट में हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या कीजिएगा, लिखिएगा ये 65, ठीक है, 65 170, ज़्यादा कौन है, ज़्यादा ये है ना, देखो जो ज़्यादा रहता है उधर चोंच मार देंगे, चोंच जिधर खुला रहेगा ना वो ज़्यादा हो गया, तब ना कम से ज़्यादा में करेंगे महत्तम, तो उसका HCF कीजिए ऐसे, ठीक है। इसका HCF करेंगे तो 1 से लगेगा, तो क्या हो जाएगा, ये 65 हो जाएगा, तो माइनस करेंगे तो 2, ठीक है, यानी कि 5 यहाँ पे, फिर क्या हो जाएगा 65, 2 से ज़्यादा हो जाएगा तो 1 से लगा देंगे, ठीक है, तो 3 हो जाएगा, 1 हो जाएगा, फिर यहाँ पे 52 हो जाएगा। देखिए इस, इस तरीका से आप बनेगा, यहाँ पे आप लिख दीजिएगा HCF, क्या लिख देना है, HCF। तो HCF आपको किस सब का HCF, तो इसका और इसका HCF, इसका HCF क्या हो गया थर्टीन हो गया, इसका HCF क्या हो गया आपका थर्टीन। अब इस तरीका से बनाइएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, अब आप इस तरीका से बना सकते हो। लेकिन आप हमें एक बात बताइए, थोड़ा टेंथ में है ना आप, तो थोड़ा टेंथ का दिमाग लगाइएगा। टेंथ में दिमाग लगाने का मतलब क्या हो गया, यूक्लिड डिवीजन से बनाइएगा। तो ये, ये प्रोसेस इसको साइड में कर दीजिएगा और यहाँ पे यूक्लिड डिवीजन से बनाइएगा। वो कैसे बनाइएगा, मैंने प्रीवियस वीडियो में, मैंने प्रीवियस वीडियो में, प्रीवियस, प्रीवियस वीडियो में मैंने बहुत ही अच्छा तरीका से बताया है। तो आई हम्बली रिक्वेस्ट, मैं आपसे, अ, विनम्र अनुरोध करता हूं कि आप पक्का से पक्का वो वीडियो देख लीजिएगा, जिससे आपको एकदम क्लियर हो गया। तो इस टाइप का मैंने समझाया है सवाल, आप ऐसे भी बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कुछ तो, उम, टेंथ का गरिमा का ध्यान रखिए, तो इसको यहाँ पर रख दीजिए और यूक्लिड से बना लीजिएगा, मैं मैंने बताया है, तो उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, इसलिए मैं स्किप कर रहा हूँ, और आप पीछे का देख लीजिएगा तब बनाइएगा। अब ऐसे भी बना सकते हो, नंबर आएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन वो थोड़ा ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ तक कर दिया। अब मैंने आपको क्या बताया कि 65 और 117 का जो मोसो होगा वो मोसो कौन है, 13 है मोसो, ठीक है। 65 और जो 117 का मोसो कौन हो, क्या हो गया, 13 हो गया। तो अब देखिए, अब हमें क्या बोल रहा है, अब इसके आगे गिवन, गिवन लिख देंगे। गिवन क्या कर रहा है, देखिए हम, हम आपको क्या पता है 65 और 117 का मोसो, तो ये जो 13 है, ये जो 13 है, तो देखिए ये जो है 65 एम माइनस 117, ये 13 के इक्वल होगा, कह रहा था ना जी। अब इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ये जो आप 13 है 65 और 117 का मोसो 13 आया, ये जो 13 है ये इसका क्या है, इक्वल है। अभी मैंने बताया था ना एज, एज यानी कि ये इसके इक्वल है, यानी कि ये, ये हुआ और ये, ये हुआ, तो इसके बराबर में रख के इसको बना देंगे, बराबर देंगे। अब जिसका, अब जिसका आपको वैल्यू निकालना है ना, वो, वो जो है ना कोई एक साइड रख देंगे, या तो दाईं तरफ या तो बाईं तरफ, ठीक है, आपका अपना मर्जी है, या तो इधर रख देंगे या तो इधर रख देंगे। तो इसका मान निकालेंगे तो 65 रख देंगे, ठीक है, वन यहाँ पे 13 रख देंगे, 13 हो गया, 13, और ये जो है माइनस जो है इधर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो इसको क्या बोलते हैं, जब, जब कोई चीज़ दायां से बायां जाता है और बायां से दायां जाता है, यानी कि लेफ्ट से राइट और राइट से लेफ्ट होता है कोई चीज़, तो साइन बदलता है, माइनस है बराबर के इधर चला गया तो प्लस हो गया, अब प्लस है तो बराबर के इधर चला गया तो माइनस हो गया। तो इसका क्या नाम होता है, शिफ्टिंग करते हैं पूरे लोग, शिफ्टिंग बोलिए, ट्रांसपोजिशन बोलिए या पंचांतरण बोलिए, हिंदी में बोलते हैं पंचांतरण या स्थानांतरण, पंचांतरण बोलते हैं। पक्ष का अंतर, पक्ष यानी कि दायां पक्ष और बायां पक्ष में क्या होता है, अंतर होता है। तो माइनस इधर चला गया तो प्लस हो गया, प्लस इधर हो गया, ठीक है, साइन में मतलब उल्टा पुल्टा होता है। तो पैंसठ टाइम हो गया, ठीक है। अभी जो दोनों को जोड़ेंगे तो दोनों को जोड़ेंगे तो 130 हो जाएगा, ठीक है। अब आप क्या बोलते हैं, अब यहाँ पे ऐसे करके हाथ कर लीजिएगा, और जिसका वैल्यू देखिए दोनों के बीच में गुना है कुछ नहीं, तो जिसका वैल्यू निकालना है वो आप ऐसे कर दीजिएगा, या ऐसे है ना तो ऐसे कर दीजिएगा। तो यानी कि इसका एम का वैल्यू निकालेंगे, ठीक है, तो 130 क्या हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा और 65 नीचे आ जाएगा। अब इसको काटिए, 5 से भी काट सकते हो, डायरेक्ट भी काट सकते हो, आपका अपना मर्जी है, डायरेक्ट काट दीजिए। I think 2 से लगेगा, 2 से पैंसठ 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 दूना हो गया, पैंसठ को 2 से करेंगे तो पाँच दुना दस, दुना बारह, एक तेरह। लेकिन अच्छा क्या होगा, अब देखो, अब यहाँ पे अच्छा क्या होगा, छोटा से छोटा काटना, ठीक है, छोटा से पाँच से डिवाइड कीजिएगा तो अच्छा रहेगा। तो दो हो गया, दो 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 क्या हो गया, आंसर हो गया। तो यहाँ पे लिख दीजिएगा hence the value of m equal to two, two, ठीक है, हो गया आपका ये आंसर हो गया। तो कहने का मतलब हुआ, चलिए एक बार समरी कर लेते हैं अच्छा से। If the HCF of 65 and 117 can be written as 65m minus 117 comma है, find the value of m। तो कहता है क्वेश्चन में 65 और 117 का आप महत्तम निकालिए, ठीक है। सबसे पहले क्या कहता है, 65 और 117 का महत्तम निकालिए, HCF निकालिए, निकालिए। लेकिन हम आपको क्या सजेस्ट करेंगे, ये वाला साइड में करके यूक्लिड वाला से निकालिएगा। कैसे निकालिएगा, पीछे वाले वीडियो में प्ले लिस्ट होगा rs aggarwal 10th का, आप उसमें देख लीजिएगा, एकदम क्रिस्टल क्लियर हमने बताया, इतना अच्छा से बताया कि आपको, आपका मन खुश हो जाएगा। तो उस हिसाब से बना दिए, ठीक है। तो 13 आ गया, 13 आ गया, ये 13 हमको पहले ही बोल रहा है, ये दोनों का जो HCF निकलेगा वो बराबर होगा, इक्वल होगा इसका, ठीक है। मैंने कर दिया, मैंने कर दिया, उसको उल्टा पुल्टा आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, उल्टा पुल्टा कर सकते हो, ठीक है। ये इधर दे सकते हो, ये इधर दे सकते हो। तो 65 दिया, 13 दिया, माइनस बराबर, देखो ये है ना पेन ऐसे है, मान लीजिए पेन को समझ लीजिए इक्वल का साइन है, पेन है, माइनस इधर चला गया तो क्या हो गया, प्लस हो गया, प्लस इधर तो माइनस, इसको बोलते हैं ट्रांसपोजिशन शिफ्टिंग, यानी कि पंचांतरण स्थानांतरण। 65 दे दिए, दोनों को प्लस किया तो 130 हो गया। एम का जो वैल्यू निकाले तो ऐसे चला गया, ये चला गया एक तरीका से ऊपर, और ये कहाँ गया, ये कहाँ गया, नीचे आ गया। एम का वैल्यू निकाल दिए। अच्छा रहेगा 5 से काटना, मतलब छोटा छोटा टुकड़ों में काटना, हम लेकिन डायरेक्ट कर दिए, ठीक है। पैंसठ का पैंसठ, पैंसठ दूना एक सौ तीस, दो हो गया आंसर, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आया होगा। कोई भी दिक्कत होगा तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको मैथ्स पढ़ना है टेंथ क्लास का, नाइन्थ क्लास का, कोई भी क्लास का, ठीक है, अभी तो फिलहाल में मेरा फोकस रहेगा नाइन्थ टेंथ एट्थ पर, ठीक है। और फ्यूचर में हम जो इलेवेंथ ट्वेल्थ का होता है कोई भी जो सिलेबस है मैथ का, वो भी लेके आएंगे। लेकिन अभी जो मेरा फोकस रहेगा नाइन्थ टेंथ का, तो आपके, आपके नेटवर्क में जो भी नाइन्थ टेंथ का स्टूडेंट है उसको ज़्यादा से ज़्यादा लिंक शेयर कीजिए और लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।